नमस्कार। कुछ लोग बिजनेस में सफल होते हैं, कुछ लोग नाकाम होते हैं। सभी लोग मेहनत करते हैं, सभी लोग चाहते हैं कि मैं सफल हो, लेकिन सारे लोग सफल नहीं होते। कुछ सफल होते हैं, कुछ नाकाम होते हैं। तो कुछ लोग ये नाकाम क्यों होते हैं बिजनेस में या किसी वर्क में, किसी कार्य में नाकाम क्यों होते हैं? इस वजह से होते हैं। जज्बे के साथ में धैर्य और निरंतरता रखनी होगी। जो लोग सफल होते हैं ना, जज्बा रखते हैं, लेकिन साथ में धैर्य और कंसिस्टेंसी भी रखते हैं। आपके अंदर जोश है, जुनून है, सब कुछ है, लेकिन अगर आपके कार्य में धैर्य नहीं है, निरंतरता नहीं है ना, तो आप सफल नहीं होंगे। आपको आगे बढ़ना है ना, तो धैर्य रखना होगा और निरंतरता रखनी होगी। ध्यान रखना, कोई भी वर्क एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल में सक्सेस नहीं होता। उसके लिए वर्षों की मेहनत लगती है, वर्षों का धैर्य लगता है, वर्षों का जोश, जुनून और जज्बा लगता है। तो कोई भी वर्क हो, कोई भी कार्य हो, तो धैर्य के साथ में आपको निरंतरता रखनी होगी। सफल लोग धैर्य के साथ में निरंतरता रखते हैं। रुचि नहीं, जुनून पैदा करो। सफल लोग अपने रुचि का कार्य नहीं ढूंढते हैं। आप ये मत सोचो यार ये कार्य मुझे पसंद आता है इसलिए मैं करता हूं, नो नेवर। अगर ये सब आप सोचोगे तो आप सक्सेस नहीं हो पाओगे। अपने कार्य में, अपने वर्क में जुनून पैदा करो। जुनून चौबीस घंटे सोते, उठते, बैठते, जागते लक्ष्य अपने दिमाग में चलना चाहिए। लक्ष्य अपने दिल में धड़कना चाहिए चौबीस घंटे। वो होता है जुनून। रुचि क्या होती है? रुचि तो आज काम करोगे कल नहीं करोगे, ठीक है यार मेरी इच्छा है यार ये मैं कार्य करता हूं। इंटरेस्ट और जुनून दोनों में रात दिन का अंतर है। इंटरेस्ट आपको वो अपने अंदर से वो आग पैदा नहीं करेगा किसी कार्य को करने के लिए, लेकिन अगर आपको अंदर जुनून है ना, तो आपके दिल में वो आग पैदा होगी कुछ करने के लिए। चौबीस घंटे वह आग आपके सीने में धधकती रहेगी। तो रुचि नहीं, किसी कार्य को करने के लिए जुनून पैदा करें। टैलेंट, टैलेंट को स्किल में बदले। ध्यान रखना, आपके अंदर कितने अच्छा टैलेंट है, बहुत अच्छा टैलेंट है, आप दूसरों से जल्दी सीख सकते हो, आप किसी कार्य को दूसरों से जल्दी कर सकते हो, अच्छी तरीके से करते हो। लेकिन अगर आपको मेहनत नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर आपके अंदर कंसिस्टेंसी नहीं है ना, तो वह टैलेंट कुछ काम का नहीं है। ध्यान रखना, टैलेंट कभी भी मेहनत को नहीं हरा सकती है, मेहनत टैलेंट को हरा सकती है।
किसी इंसान के पास टैलेंट नहीं है, लेकिन अगर वो रात दिन मेहनत करता है ना, तो वो अपने अंदर टैलेंट पैदा कर लेता है। दूसरे व्यक्ति के अंदर टैलेंट है तो उसको हरा सकता है अपनी मेहनत के बल पर, अपने जोश और जुनून के बल पर। तो आप कभी इस बात को लेकर इतराना मत कि मेरे अंदर टैलेंट है, मैं सब कुछ कर सकता हूं, मैं वो कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं। लेकिन अगर आपको मेहनत करने की आदत नहीं है ना, तो आपका टैलेंट आपके लिए जीरो है, शून्य है, आप कुछ नहीं कर पाओगे। अपने टैलेंट को स्किल में बदले। कैसे बदलोगे? मेहनत से। और जब आपके अंदर कुछ स्किल्स पैदा होगी, कुछ विशेष तरह की एबिलिटी पैदा होगी ना, तभी आप समथिंग डिफरेंट कर पाओगे दूसरों से। तो अपने अंदर टैलेंट को पैदा करें मेहनत से, जोश से, जुनून से। आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, उद्देश्य क्या है, आप करना क्या चाहते हो? जो सफल लोग होते हैं ना, उनका उद्देश्य, उनका टारगेट, उनका लक्ष्य पहले से ही तय होता है कि मुझे क्या करना है। वो छोटी-छोटी बातों पर टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। उनको पता है कि हमें अपने लक्ष्य के लिए कितनी मेहनत करनी है, कितना दौड़ना है और क्या करना है। सफल लोग ये बिल्कुल जानते हैं। तो ध्यान रखना, जो सफल लोग होते हैं ना, ये चार बातों पर जरूर विशेष ध्यान देते हैं। वो जज्बे के साथ में जोश, जुनून, धैर्य और निरंतरता के साथ में कार्य करते हैं। वो किसी कार्य में रुचि नहीं, जुनून पैदा करते हैं, जोश, उत्साह पैदा करते हैं। अपने टैलेंट को स्किल्स में बदलते हैं और अपने लाइफ का पर्पस निर्धारित करते हैं। तो आप भी ध्यान रखना, इस वजह से लोग सफल होते हैं। और अगर जिन लोगों में चार चीज़ें नहीं होती ना, वो अपने कार्य में, अपने बिजनेस में नाकाम होते हैं। इसलिए आप भी ये बात जरूर याद रखना।